हेलो फ्रेंड, नमस्ते। आज हम आपको आंवले की गुड़ की मीठी चटनी बनाना बताएँगे। इस तरह से कच्चा आंवला ले लिया था मैंने और इसको कुकर में उबाल दिया है, एक सीटी मार के उतार दिया है। देखिए एकदम इस तरह से फट गया है। बहुत आसानी से हो जाता है। इस तरह से देखिए हम आ, सारे आंवले की गुठलियाँ को इस तरह से निकाल देंगे। इसको मैंने ज़्यादा पानी में नहीं डालना है, आंवला डाल दिया था कुकर में। अब बस हल्के आँच करके एक सीटी मार दी, पानी भी नहीं डाला था, धो धो के बस ऐसे रख दिया था। अब अब मैंने सारे बीज को निकाल दिया आंवले के, अब कढ़ाई में डाल दिया है। अब इसमें हम सारा आंवला डाल दिया है और इसमें हम गुड़ डाल देंगे। इसमें मैंने दो गुड़ डाला है। इसको ज़्यादा मीठा नहीं बनाना है, स्वाद नहीं बनाना है, बस थोड़ा सा कड़वापन हटाने के लिए मैंने इसमें दो गुड़ डाले हैं। और ये इसको बस सुबह खाली पेट खाएँ, आपके पेट के लिए बहुत बढ़िया है। कच्चा आंवला इस तरह से धीमी आंच में पकाएँ एकदम, जब गुड़ गल जाएगा, गुड़ गल जाएगा। देखिए गुड़ मेरा देखिए गल गया है। अब इस तरह से हम बार बार चलाते रहेंगे हल्के आंच में ही। इस तरह से मेरा ये रेडी हो जाएगा खाने के लिए। इसको ज़्यादा मुझे कुछ डालना नहीं है, बस गुड़ और आंवले का मैंने मीठा चटनी बना दिया है, मुरब्बा का है, चटनी का है। और थोड़ा सा हम इसको पका लेंगे। आइए देखिए ये मेरा रेडी हो गया है। इस तरह से मुझे बार बार चला के और इसे एक डिब्बे में मुझे रख लेना है। और इसको सुबह हम खाली पेट खाएं, पेट के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसे गैस वगैरह नहीं बनता है। आप कच्चा आंवला भी खाली पेट खा सकते हैं। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और इसको हम अब एक तैयार हो गया है। धन्यवाद।